सो हेलो गाइस, तो चलिए ये क्वेश्चन को देखते हैं। मुझे पता है आप लोग ये क्वेश्चन देखोगे तो डिटेल में ही जानने चाहोगे, तो मैं इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से बताऊंगा, बहुत ही डिटेल में, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पे देखते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the LCM of two numbers, यानी कि दो नंबर्स हैं, ठीक है, एनी दो नंबर है, उनका जो LCM है वो 495 है, ठीक है, और जो उनका HCF है वो 5 है, ठीक है, यानी कि LCM इतना और HCF 5। ओके, आप एक बात बताओ, HCF अगर 5 है, सबसे पहले अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो ध्यान कहाँ देना आपको, HCF है। अगर दो नंबर से, लेट सपोज कि x एक नंबर है, ओके, y दूसरा नंबर, इनका जो HCF है वो 5 है, ओके, जो इनका HCF है वो 5 है। अच्छा, HCF का मतलब क्या होता है, अगर दो नंबर से, अगर दो नंबर से उनका जो कॉमन नंबर होता है वही HCF होता है। HCF क्या होता है, अगर दो नंबर्स हैं उनका जो कॉमन होता है, यानी कि इसमें भी 5 से मल्टीप्लाई है और इसमें भी 5 से मल्टीप्लाई है, ठीक है, दो नंबर्स में जो कॉमन होता है उसी को HCF बोलते हैं। यानी कि एक ऐसा नंबर, ऐसा हाईएस्ट फैक्टर, ऐसा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो, जो दोनों में सबसे हाईएस्ट है, यानी कि ये नंबर, ये नंबर हाईएस्ट है जो इन दोनों को डिवाइड देगा, यानी कि इससे बड़ा नंबर इन दोनों को डिवाइड नहीं दे सकता, यानी कि इस नंबर में भी 5 का फैक्टर है, ठीक है, और इस नंबर में भी 5 का फैक्टर है, ठीक है। अगर आप इस 5 को हटा दो, ठीक, आप समझो कि HCF है, यानी कि फर्स्ट नंबर इज दिस, क्योंकि इसमें भी 5 का फैक्टर है, इसमें भी 5 का फैक्टर है, यानी कि first number is this and second number is this, क्योंकि 5 के फैक्टर में किसी ची-, और चीज़ से इंटू हुआ है तब ये दूसरा नंबर, और 5 में किसी अलग नंबर से इंटू हुआ है तो ये पहला, लेकिन इन दोनों में कॉमन क्या है, 5, यानी कि HCF 5 है इनका, HCF 5 है ना। आप देखो LCM क्या दिया हुआ है, LCM, LCM क्या होता है कि नहीं दो नंबर का LCM क्या हो गया, ये नंबर्स हो गए, ओके, ये नंबर्स, इन दोनों का LCM क्या होगा। LCM क्या होता है कि इन दोनों में से जो कॉमन है और जो बचा हुआ है, यानी कि आप देखो 2 और 4 का LCM क्या हुआ, 4 हुआ ना, 4। वैसे इन दोनों का LCM क्या हो जाएगा, 5 तो होगा ही, 5 तो होगा ही, लेकिन एक्स वाई भी तो होगा। LCM क्या होगा, इन दोनों नंबर्स का LCM क्या होगा, फाइव एक्स वाई, क्योंकि 5 दोनों में है और एक्स वाई, उम्मीद है आपको LCM निकालना आता होगा किसी नंबर्स का, तो ये फाइव एक्स वाई। नाउ आप देखो LCM ये है ना, LCM का वैल्यू क्या दिया हुआ है, वैल्यू दिया हुआ है 495। Now X Y equal to क्या हो जाएगा, आप जानते हो ये नाइन से कटेगा, यानी कि नाइन बार में फोर्टी फाइव एंड फोर बचेगा, यानी कि nine and nine. Okay, I think it's correct. तो आप देखो एक्स वाई का वैल्यू ये हो गया ना। अब देखो यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे वाई है, और एक्स वाई का वैल्यू इसमें कितना प्रोबेबिलिटी बन सकता है, यानी कि कितने सारे नंबर्स होंगे जो हो सकते हैं, यानी कि इलेवन इंटू नाइन हम लिख सकते हैं। ओके, सेकंड नंबर क्या लिख सकते हैं, इलेवन और यानी कि आई थिंक ये सेकंड नंबर क्योंकि eleven is a prime number, so यही हो सकता है। ठीक है, एक ऑप्शन ये हो सकता है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है। वैसे तो क्वेश्चन में पूछ रहा है क्या कि if the sum of the number is hundred, यानी कि sum of the number is hundred, ठीक है, sum of the number is hundred, यानी कि x का वैल्यू अगर इलेवन पुट करते हैं, y का वैल्यू अगर नाइन पुट करते हैं यहाँ पे, तो ये कितना हो जाएगा पचपन, और ये कितना हो जाएगा पैंतालीस, यानी कि sum of the numbers, sum of the numbers क्या हो जाएगा यहाँ पे अगर सम तो हंड्रेड हो जाएगा, यानी कि ये जो इक्वेशन, यानी कि ये जो नंबर्स x और y का वैल्यूज है वो इसको सेटिस्फाई करता है, इस यानी कि एग्जैक्ट नंबर हमें मालूम चल गया। और आगे क्या पूछ रहा है, देन द डिफरेंस इज, तो डिफरेंस क्या हो जाएगा, अगर एक नंबर पचपन है और एक नंबर पैंतालीस, तो डिफरेंस क्या हो जाएगा टेन। उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आया होगा। ठीक है, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।